So let's come back to tarot, I think tarot से निकली बात, but let's come back to a question, कि ये दो टाइप की tarot होती है, क्या? Tarot असंक्यों टाइप की होती है Okay, tarot के अंदर जैसी जिसकी भावना वैसा उसका tarot जिसने universe को जैसे देखा वैसा उसका tarot बन गया Raja Rani वाला भी tarot है जो witchcraft के अंदर पांच element का tarot था, वो भी tarot होता था महा काली tarot भी है महा काली? हाँ, काली का tarot भी है, जिसमें काली के कही सारा रूप है भगवत-गीता tarot भी है Okay ऐसे-ऐसे tarot होता जिसमें भगवत-गीता की stories के photos है वहाँ Krishn को Arjuna जब समझ रही है और Arjuna को Krishn जब उपदेश दे रहे है वो भी है sequence में वाँ तो आपको guidance मिलती है क्लोक के माधियम से और बहुत accurate है अभी recently मैं रिशी केश में अपने कुछ हर साल students को retreat पे लेके जाता हूँ मैं और मेरी वाइप कॉमल भरदवज हम दोनों जाते हैं रिट्वीट्स पे तो हम train करते हैं उन्हें healing में तो इस बार बच्चे tarot भी लिगा है थे कहते हैं सर चलो let us open tarot मैंने पहली बार भगोत की तक tarot open किया था बट इतना beautiful इतना correct prediction निकल के आया कि कहने की बात नहीं इवन मैंने पहली बार हाथ लगाया काली तरो को इस बार अक्टूबर में डिसमर में रखा से डिसमर में मैं पहली बार हाथ लगाया और एकदम accurate prediction तो मुझे बड़ा मज़ा है कि ये टरो कि इतना powerful है तरो के अंदर आपका जैसा भाव होता है वैसे उसकी energy होती है तो viewers के लिए पता तूब का कि पहले टरो को हाथ लगाने से पहले अपना balance और grounding कर ले क्योंकि कई बार काली वाला जो टरो है लोग उससे बहुत fascinate होते है बट कई बार लोगों ने काली टरो ओपन करना तो उनको डालावनी चीज़ें दिखाई देनी शुगे जैसे कई बार रात को उट उटके बैठ रहे थे बेचैनी हुआ घर मेला कोई अनर्जी मूव कर रही है तो वें यू ओपन गेट अफ एनर्जी जो एनर्जी गेट ओपन करते हो आप एनर्जी फील्ड में गुश सकते हो एनर्जी भी आपकी दुनिया में सकते हैं तो इस गेट को खोलते हुआ यूज आपकर शाहिए, रखेवान तरह के में थाभालगा। यूज्स आपनाहिवान को। हम अरालों को नहीं होंगे तरह कि रहुषके उुक्ते हैं कि में किसी एंगें नहीं होता है कि हमारी आपको अज़ारी और यूम इंदरना जाय। नहीं तो वो सम्मोहन हो जाएगा, hypnosis कहते हैं उसे या तो मैं उसे कर लूँगा, अगर मैं बहुत तगला हूँ उस सीज को करेट करने में, नहीं तो वो कर लेगा तो आपके पास में जो टेरो है ना का science वो बहुत logic system का अधारित है हमारे पास में कई सारे ऐसे इंडिया के अंदर और भी चीज़े हैं तो टेरो को resemble करते हैं, जैसे आता मोक्ष पटकम शिव और शक्ति ने एक हमारे पास में चौसर का निर्मान किया था शिव ने शक्ति के लिए किया था, वो भी इससे तो टेरो जो आज आप टेरो देख पा रहे हैं, ये रामचर इत्मानस के अंदर एक पीछे एक दोहा के हिसाब से चौपाईयों के हिसाब से प्रेडिक्शन का एक मेतड़ भी है अगर आप भी रामचर इत्मानस खोल के देखेंगे तो आप अगर हमारे मुक्षपटकम को देखेंगे तो वहां से भी चीज़ें आती है चौसर को भी देखेंगे, वहां से भी चीज़ें आती है तो टेरो ऐसा एकदम डिजाइन नहीं हुआ है, टेरो काई यूगों सा था टेरो ऐसा लग रहा है कि वह नीचर में अविलेबल था अब उसको बस काईट कर दिया हमारे शुक विद्या भी थी जो तोते से हम कार्ड निकलवाते थे शुक विद्या हाजारों सालों चलत रही है अज़ तो बहुत ही बेकार फॉमाइट मिल ख्याल लगлан warrior एगा बच जब सुक विद्या थी अशु विद्या थी आनेमल को इंफुलेंस करने के लिए टाकत लगती है, वो क्योंकि अपनी एक स्टेट में कॉंस्टेंटली मिंटेंड होते हैं, उनकी डीने काफी इंग्रेंड होती है, तो इह विद्या हमारे बास तो टेरो ऐसा नहीं क्या अभी अभी आई बात है, यह बहुत सदीर जल्वा ऌके, जिसे अपना भी यह कहा, पूजा की जैसी है, हमारे नीचर में है, तो जैसे मैंने सुने की राग होती है गाने की, मुजिक के अंदर राग होती है, तो उसके भी टाइम होती है, तो मेरा फिर यही नैچुरल सवाल आरहा है कि यह टैरो खोलने का भी पत्री देहने का टेरो कोलने का nemalography करने का मेरे हिसाभ से टाइम 5 से सूर्यास्त के बाद में कभी टैरो नहीं ऑपन करना चाहिए बहи जितनी वह बिद्धाइं है ना सूर अधय करनी चाहिए सूर्यास्त के बाद इंको पैटिस्ट नहीं करना चाहिए और क्या होता है अगर नॉक्टर्नल एनजी एक्टिवेट हो जाती है उसमें होता कहा कि आपके अंदर ताम सी कूर्जा बढ़ जाती है जब सूर्य नहीं है तो अब ये डार्क एलिमेंट भी करते हैं वो आपके डार्क एलिमेंट से एढ़ हो जाता है तो मेरे हिसाब से जवाब का सूर्यास्त हो जाए तो टैरो की रीडिंग नहीं होनी चाहिए प्रिडिक्शन्स नहीं होनी चाहिए किसी को पढ़ना है पढ़ सकता है बट जादा कनेक्शन एस्टेबिश्ट नहीं करें